नमस्कार दोस्तों, मैं Sumit Chaudhary Success Plus Academy platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता चली गया होगा कि रिसेंटली हमने एक सीरीज स्टार्ट करी जिसमें हम अमेरिकी महाद्वीपों, जिसमें नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका दोनों महाद्वीप आते हैं, इनके इतिहास का अध्ययन कर रहे थे। तो अगर हम अमेरिका के इतिहास की बात करें तो उसको हम सामान्यतः दो चरणों में पढ़ते हैं। एक है प्री कोलंबियन एरा और एक है post Columbian era. Columbian period कौन सा है? कोलंबस से बना है कोलंबियन, और आप ये जानते होंगे कि क्रिस्टोफर कोलंबस नाम का एक व्यक्ति यूरोप से, स्पेसिफिकली स्पेन से चल के अमेरिका की ज़मीन पर पहुंचा था। लगभग यहाँ पे वो पहुंचा था। तब दुनिया को पता भी नहीं था कि ऐसी कोई ज़मीन भी दुनिया में एग्जिस्ट करती है, और उसने यहाँ पे आके देखा कि यहाँ पे तो कई सारी सभ्यताएं रह रही हैं, दर्जनों की संख्या में सभ्यताएं हैं, उनके अलग-अलग कल्चर हैं, अलग-अलग उनकी सोसाइटी के स्ट्रक्चर हैं, अलग-अलग उनका political स्ट्रक्चर है, भाषाएं बहुत तरीके की बोलते हैं, अलग तरीके के उनके रिलीजन हैं, काफ़ी कॉम्प्लेक्स सी सोसाइटी यहाँ पे रहती है। तो उसने जब दुनिया को जाके बताया, स्पेशली यूरोप को जाके बताया, तो यूरोपियंस यहाँ पे आने लग गए। उन्होंने यहाँ पे एक्सप्लोर किया और धीरे-धीरे आके वो यहाँ पे बसने भी लग गए, और यहाँ की जो पुरानी सभ्यताएं थी और यहाँ की जो डेमोग्राफी था उसको पूरी तरह से डिस्टर्ब कर दिया, पूरी तरह से बदल दिया। आज के अमेरिका को अगर आप उस दौर के अमेरिका से कंपेयर करें तो आपको बिल्कुल अलग नजर आएगा। तो 15वीं शताब्दी से पहले अमेरिका कैसा था? अमेरिका में होमोसेपियंस की एंट्री से लेके कोलंबस की एंट्री तक का जो पीरियड है उसको प्री कोलंबियन पीरियड कहा जाता है। और उस दौर में अमेरिका में जो सभ्यताएं पैदा हुई, जो यहाँ पे फ्लोरिश हुई, जिन सभ्यताओं का यहाँ पे अंत हुआ, उनका हमने एक ओवरव्यू देखा था इस वीडियो में। ये जो थंबनेल आप देख रहे हैं, ऐसा मैंने एक वीडियो बनाया था, उसका आपको लिंक भी मिल जाएगा यहाँ पे। तो वो एक ओवरव्यू था जिसमें हमने दर्जनों सिविलाइजेशंस का अध्ययन किया था, अमेरिका में कैसे आए ये लोग और कैसे यहाँ पे रहे, तो उसकी बात हमने की थी। अब हम इन सभ्यताओं को इंडिविजुअली पढ़ेंगे और कुछ सभ्यताओं को हम पढ़ चुके हैं, जैसे ओल्मेक सिविलाइजेशन हुआ, मायन सिविलाइजेशन हुआ, और आने वाले समय में और भी सिविलाइजेशंस को हम पढ़ेंगे। लेकिन इस वीडियो में हम Mesoamerica की, जो Mesoamerica का जो क्षेत्र है जहाँ पे आज के समय Mexico देश बसा हुआ है, यहाँ पे मेडाइवल पीरियड में तकरीबन 13वीं शताब्दी से लेकर 16वीं शताब्दी तक एक सभ्यता रही थी जिसका नाम था Aztec civilization, या इसको Aztec Empire कहा जाता है। इसके और भी नाम हैं, जैसे मैक्सिका सिविलाइजेशन भी इसको कहा जाता है, Triple Alliance civilization भी इसको कहा जाता है। इस सिविलाइजेशन के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे कि इसकी history क्या रही है, इसकी सोसाइटी कैसी थी, इसका political स्ट्रक्चर कैसा था, यहाँ पे जो religious बिलीफ थे वो किस तरीके के थे, कॉम्प्लेक्स रिलीजन था इसका। उस रिलीजन के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन फिर भी हम कुछ बातें यहाँ पे भी उसकी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चर्चा करते हैं, शुरुआत करते हैं Aztec Empire से। जैसा कि मैंने कहा कि इसको Triple Alliance कहा जाता है। ट्रिपल का मतलब होता है तीन, तो तीन छोटे city-states मिला के एक बड़ा एम्पायर बनाते थे। और ये तीनों छोटे city-states थे, इनको Nahua city-states कहा जाता था क्योंकि Nahua भाषा, नाहुलेट भाषा ये बोलते थे। इनके नाम थोड़े कॉम्प्लिकेटेड से हैं तो मैं इनको ढंग से प्रोनाउंस ना कर पाऊँ तो उसके लिए मैं पहले ही आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो इनके नाम है Mexico-Tenochtitlan, एक शहर था, एक छोटा सिटी एम्पायर था, और एक था टेस Tetzcoco, एक था Tlacopan. ये तीन छोटे city-states मिला के एक बड़ा साम्राज्य बनाते थे जिसका नाम था aztec empire. शुरुआत में ये तीन थे, लेकिन बाद में छोटे छोटे कई सारे city-states मिलके काफी बड़ा इनका क्षेत्रफल था। उसकी अगर हम बात करें 1519 की, जब यूरोपियंस यहाँ पे आते हैं इनके aztec empire में, तो उनको दिखता है कि इतना बड़ा क्षेत्र जो है एक सभ्यता का क्षेत्र है, एक एम्पायर का क्षेत्र है 1519 में, जिसमें कुछ बड़े बड़े हब हैं, जिसमें Tenochtitlan जो शहर था ये सबसे महत्वपूर्ण था। और ये हालांकि एक अलायंस में था, लेकिन इसका डोमिनेंस इस पूरे सिविलाइजेशन में सबसे ज़्यादा था। ये सेंटर था, ये कैपिटल भी था, यहाँ पे इनका पावर का मेन सोर्स था, सेंटर था। यहाँ पे आज के समय Mexico सिटी बसी हुई है जो कि Mexico देश की राजधानी भी है। तो गल्फ ऑफ Mexico और पैसिफिक ओशन के बीच में ये सभ्यता बसी हुई थी, ठीक है, जिसमें आपको मैप दिख रहा है कि कोर स्टेट्स तो ये था इसका, और इसके ट्रिब्यूटरी स्टेट्स भी आपको नजर आ रहे हैं, ये हल्के ब्राउन कलर में, उसके अलावा इसके अलाइड स्टेट्स जो हैं वो भी आपको नजर आ रहे हैं। तो इस तरीके का इसका जियोग्राफिकल सेंटर था। ये लोग माने जाते हैं कि पहले नोमेडिक थे, काफी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे, एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते थे, सेटल डाउन नहीं होते थे। लेकिन तकरीबन 13वीं शताब्दी में 1250 के आसपास ये लोग जो है Mesoamerica में आके सेटल हो गए। Mesoamerica ये जो क्षेत्र है इसी की मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे रहने लग गए। उसके बाद टियो Tenochtitlan जो शहर है, जो सिटी एम्पायर है, वो ताकतवर हो गया, ये इसका सेंटर बन गया। और बाद में ये सभ्यता जो है वो तकरीबन 1520 तक तो अच्छे से चल रही थी, 1519 तक तो अच्छे से चल रही थी, लेकिन उसके बाद स्पेनिश लोग यहाँ पे आए, उन्होंने देखा कि ये क्षेत्र जो है ये हमारे कंट्रोल में होना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने देखा कि अच्छा व्यापार होता है और काफ़ी भरी पूरी सभ्यता है ये। तो उसके बाद यहाँ पे ये लोग आए और इन्होंने आक्रमण किया। हरने Hernán कार्टर्स Cortés नाम का एक इन्वेडर था, स्पेनिश इन्वेडर था। इसने आके इस एज़टेक सभ्यता के ऊपर अटैक किया, बाय force इसको कैप्चर किया, इसके राजा को मारा और यहाँ पे लाखों की आबादी को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया, मार दिया, कई लोगों को यहाँ पे मार दिया। बड़े स्तर पे जेनोसाइड्स हुए। जेनोसाइड्स के अतिरिक्त भी यूरोपियंस जो है अपने साथ यूरोप की बीमारियां लेके अमेरिकी महाद्वीप में आए थे। स्मॉल फॉक्स जैसे डिजीजेज ये लेके आए थे जिनका इलाज नहीं था। तो बहुत सारे लोग जो हैं उन बीमारियों की चपेट में भी आए और वो लोग भी उन बीमारियों की वजह से मर गए। ना केवल aztec empire के बल्कि और भी Mesoamerican civilizations के कई लोग जो हैं उन बीमारियों से मारे गए और धीरे धीरे इनकी जो है जनसंख्या भी कम हो गई, इनको मार भी दिया गया। और उसके बाद अमेरिका के अंदर।
ये जो अमेरिकी दोनों महाद्वीप जो हैं, इन दोनों महाद्वीपों के ऊपर पूरी तरह से यूरोपियंस का कब्जा हो गया। यूरोपियंस ने अपनी कॉलोनीज यहाँ पे स्टेब्लिश कर ली। शुरुआत हुई थी कोलंबस की इस यात्रा से, जहाँ पे वो यहाँ पे आया। फिर बार बार यात्राएं हुई, यूरोप से हुई, जिसमें कई लोग यहाँ पे आए। यूरोप के पोर्टुगीज भी आए, स्पेनिश भी आए, ब्रिटिशर्स भी आए, फ्रेंच भी आए। कई लोग आके उन्होंने यहाँ पे सभ्यताओं को यहाँ पे पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया और उन्होंने यहाँ की डेमोग्राफी को पूरी तरह से बदल के रख दिया। तो प्राचीन काल के जब हम सिविलाइजेशंस की बात करते हैं, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन का जो दौर था, उस समय दुनिया जो है वो इन्हीं क्षेत्रों को जानती थी। इसमें एशिया, यूरोप, अफ्रीका ये कॉन्टिनेंट्स को जानती थी। उस समय अमेरिकी महाद्वीपों को भी नहीं जानती थी और ऑस्ट्रेलिया को भी नहीं जानती थी। तो यहाँ पे इन सभ्यताओं की हम मेजर चार सिविलाइजेशंस की बात करते हैं, लेकिन उस दौर में उससे पहले और कई सभ्यताएं पहले से थी। एज़टेक जैसे सिविलाइजेशन तो बाद में आई, लेकिन यहाँ पे इकना सिविलाइजेशन है, मायन सिविलाइजेशन है और कई छोटी छोटी सभ्यताएं, ओल्मेक सिविलाइजेशन जैसी सभ्यताएं यहाँ पे रह रही थी। तो उस दौर में जब दुनिया को पता भी नहीं था तो यहाँ पे लोग रह रहे थे। लेकिन बाद में एज ऑफ एक्सप्लोरेशन का दौर आया। एज ऑफ एक्सप्लोरेशन जिसमें यूरोप से जो है लोग निकल के अपने जहाज़ों को लेके अलग अलग रास्ते खोज रहे थे। उसमें एक आदमी जो है कोलंबस यहाँ पे पहुंच गया, एक आदमी पुर्तगाल से निकल के भारत के लिए समुद्री रास्ते खोजता खोजता यहाँ पे पहुंच गया, उसका नाम था वास्को डी गामा। वो चौदह सौ अठानवे में पहुंचा, ये चौदह सौ बानवे में अमेरिका पहुंच चुका था। तो इस तरीके की चीज़ें हो रही थी। और उसके बाद इन लोगों ने ना केवल स्पेनिश और पोर्टुगीज ने बल्कि बाकी यूरोपियंस ने भी आके अमेरिका के अंदर यहाँ की पुरानी जो सभ्यताएं थी उनको धीरे धीरे करके यहाँ से हटा दिया और डेमोग्राफी को पूरी तरह से बदल दिया। यहाँ पे आपको सब दिखेंगे, स्पेनिश लोग जिनका बहुत बड़ा साम्राज्य था नॉर्थ और साउथ अमेरिकी महाद्वीप के अंदर, यहाँ पे Mesoamerica में था। उसके अलावा यहाँ पे पुर्तगाल की भी कॉलोनी थी, यहाँ पे फ्रांस की भी कॉलोनी दिख रही है। ये वो तेरह कॉलोनीज हैं ब्रिटेन से जो आज़ाद हुई थी अमेरिका की, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका देश की मैं बात कर रहा हूँ। उसके अलावा ये देखिए रशिया की वो टेरिटरी अलास्का, जिसके ऊपर रशिया का दबदबा था, लेकिन बाद में अमेरिका ने उसे खरीद लिया। तो ऐसे करके धीरे धीरे चीज़ें जो हैं यहाँ पे पूरी तरह से कंट्रोल हो गया। लेकिन फिर अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी में ये देश जो है आज़ाद हुए। आज़ाद तो हुए, लेकिन यहाँ के ओरिजिनल हैबिटेंट जो थे, ओरिजिनल नेटिव लोग जो थे, वो अब यहाँ पे उस संख्या में नहीं थे, वो लोग आज़ाद नहीं हुए थे। ये बेसिकली ये जो लोग आज के जो देश आपको नजर आ रहे हैं, यूनाइटेड स्टेट्स है, कनाडा है, यहाँ पे ब्राज़ील है, Mexico है, यहाँ पे वही लोग जो यूरोप के लोग आए थे उन्होंने अपना यहाँ पे सेटलमेंट कर लिया और ये लोग यूरोप की यूरोप से आज़ादी थी एक तरीके की। यहाँ पे डेमोग्राफी पूरी तरह से बदल गई थी। यहाँ पे कुछ लोग बचे थे पुरानी सभ्यताओं के, पुराने अमेरिका के नेटिव बचे थे, लेकिन उनका ना तो पॉलिटिक्स में इतना कंट्रोल था, ना ही उनके पास पावर थी और ना उनका वो पुराना कल्चर अभी बचा हुआ था। बहुत सी चीज़ें उनकी पूरी तरह से बदल चुकी थी, रिलीजन वगैरह, सोसाइटी वगैरह सब कुछ बदल चुका था। वो लोग भी इनमें कुछ तो घुल मिल गए और कुछ लोग जो है वो यहाँ पे ख़त्म हो गए।
अब उनमें से एक सभ्यता एजटेक सिविलाइजेशन भी थी। एजटेक सिविलाइजेशन वैसे बहुत पुरानी नहीं है, ये तेरहवीं शताब्दी, चौदहवीं शताब्दी, पंद्रहवीं शताब्दी इतनी पुरानी समय तो है नहीं, ये 800-900 साल पहले की बात है, उस समय एजटेक सिविलाइजेशन था। तो इनके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, एजटेक लोगों के ओरिजिन की अगर हम बात करें तो वो पूरी तरह से सर्टेन नहीं है, काफी अनसर्टेनिटी है उसमें। लेकिन ये लोग जहां से आए थे उसको ये बोलते हैं कि हम एजडान नाम की एक जगह से आए थे, एजडान, और उसी से ये शब्द बना है एजटेक। तो एजडान एक्चुअली है कहाँ पे, ये पूरी तरह से लोगों को सर्टेन नहीं है, लेकिन लोगों का मानना है कि नॉर्थ की ये ट्राइब थी, नॉर्थ की तरफ से चलती चलती ये आई थी और Mesoamerica में आके 1250 के आसपास सेटल डाउन हो गई। और एजडान का मतलब उसे होता है व्हाइट लैंड, और व्हाइट लैंड यानी व्हाइट डेजर्ट जहाँ पे बर्फबारी बहुत होती है वहां से कहीं से आए थे। और इनको देखिए कई नाम है इसके, इसीलिए तो इनका नाम एजटेक पड़ा। Mexico जहाँ पे आज बसा हुआ है वहां पे रहते थे तो इसका इनका नाम मैक्सिका भी पड़ गया। उसका प्राचीन नाम जो है Mexico का वो था Tenochtitlan, इसलिए इनका नाम टेनोचा भी पड़ गया। तो कई सारे इनके नाम हैं, लेकिन आप इनको मेनली एजटेक के नाम से जानते हैं। और ये लोग जहां पे रह रहे थे जब यूरोपियन यहाँ पे आए तो उस जगह पे भी हमेशा से नहीं रहते थे, वो जगह हमेशा से खाली नहीं थी। इनसे पहले भी कुछ सभ्यताएं वहां पे रह रही थी। तो एक सभ्यता थी जिसका नाम था टोलटेक सभ्यता। ये टोलटेक सभ्यता पहले से यहाँ पे रह रही थी, लेकिन ये सभ्यता जब खत्म हो गई और यहाँ पे वैक्यूम बना, यहाँ पे जगह बची, तो ये लोग जो है तेरहवीं शताब्दी में यहाँ पे आके सेटल डाउन होने लगे। 1250 के आसपास ये सेटल हुए, फिर धीरे धीरे करके इनका डोमिनेंस बढ़ने लग गया और ये बड़े हो गए, इनका सभ्यता मतलब इनका अंपायर बड़ा हो गया। और इनका जो ओरिजिन मिथ है, इनका जो क्रिएशन मिथ है, उसमें इन्होंने ये बताया है, इनका जो रिलीजन है उसके अंदर इन्होंने कई सारी चीजें लिखित में दर्ज कराई हैं कि हम एजडान नाम की जगह से आए थे और हमारे एक देवता थे, एक पैटर्न गॉड थे। इनका जो रिलीजन है वो पॉलीथिस्टिक रिलीजन है, उसमें कई सारे देवताओं की पूजा करते हैं। उसमें एक देवता है जिसका नाम तो काफी कॉम्प्लिकेटेड सा है, जिसका नाम है हुई टिजिलोपोटली, ये नाम है, बार बार नहीं लूंगा मैं नाम। तो इस देवता ने इनको ये कहा कि आप एक ऐसी जगह की तलाश में जाइए जहां पे एक जायंट ईगल जो है, बड़ा जो चील होती है, बढ़िया जो ईगल होती है, वो एक स्नेक को खा रही होगी और वो एक कैक्टस पे बैठा होगा वो ईगल। तो ये ईगल जो है, बाज जो है, वो कैक्टस पे बैठा हुआ अगर सांप को खाता हुआ जहां दिख जाए तो वहां पे जाके अपना डेरा डाल लेना और वहां पे जाके आप सेटल हो जाना। तो ये इनके इस देवता ने कही थी इनको बात। फिर ये लोग गए और इन्होंने देखा कि ऐसा एक जगह हो रहा है, और तो Mexico वाली जगह पे जाके उन्होंने इस जगह पे देखा कि लेक Tetzcoco जो है उसके पास ऐसा हुआ कि एक सांप को खाता हुआ ईगल कैक्टस पे बैठा था, तो यहाँ पे इन्होंने अपना सेटलमेंट कर लिया और यहाँ पे रहने लग गए। फिर धीरे धीरे इनकी फाउंडेशन होने लग गई और इनकी capital city जो Tenochtitlan है वो 1325 एडी के आसपास स्टैब्लिश हुई। ये शहर जो है 1325 में बना, जहां पे आज Mexico सिटी बनी हुई है। आप समझ गए इस बात को। उसके बाद ये नेटिव लोग यहाँ पे रहने लग गए धीरे धीरे। इनका रहन सहन, जिनको रेड इंडियन कह देते हैं, कॉमनली कह देते हैं सबको रेड इंडियन, वैसे कि जिस अमेरिकी महाद्वीपों पे रहने वाले लोगों को जो इनके नेटिव्स थे उनको कह देते हैं। तो इनका पहनावा, इनका तौर तरीका ऐसा था, सबका एक जैसा नहीं था क्योंकि दर्जनों सभ्यताएं थी और सबकी सोसाइटी, सबका रहन सहन बहुत अलग था एक दूसरे से, ठीक है। अब एज़टेक लोग जो हैं वो क्रॉप्स भी उगाते थे, खेती करते थे। उस दौर में तो खेती ऑब्वियसली होती थी, तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी की बात कर रहे हैं हम। तो मक्का की खेती खूब करते थे, ठीक है, मेज करते थे। उसके अलावा बीन्स हैं, पोटैटो है, टमा टमाटोज हैं, एवाकोडोज हैं, इनकी ये खेती करते थे। तो उसके अलावा फिशिंग और हंटिंग भी करते थे। तो जो यहाँ के लोकल एनिमल्स थे उनकी हंटिंग करना, फिशिंग करना और खेती बाड़ी करना, ये सब चीज़ें इनका मेन काम था। उसके बाद इनके ट्रेडिशन में और इनका जो काम था उसमें मिलिट्री भी बहुत महत्वपूर्ण थी। वॉरफेयर वॉरफेयर टैक्टिक्स इनके बहुत बेहतर थे, इसीलिए इतना बड़ा साम्राज्य स्टैब्लिश करने में ये सफल भी हुए। शुरुआत में छोटे छोटे city-states थे, लेकिन बाद में जो है पावर स्ट्रगल शुरू हुआ, बाद में इन्होंने एक अलायंस बनाई और बाद में ये साम्राज्य जो है बड़ा होता चला गया और अंपायर बनने के पीछे की एक कहानी शुरू हो गई। उस समय देखिए यहाँ पे माया सभ्यता भी चल रही थी और इस क्षेत्र में ये aztec empire जो है वो होने लग गया। देखिए छोटे छोटे कई सारे city-states आपको देखने को मिल रहे हैं aztec empire के। तो ये कैसे बना, इसकी भी एक कहानी है, उस कहानी की थोड़ी सी हम देख लेते हैं कैसे हुआ। तो टेपानेकेज नाम का एक छोटा सा city-state हुआ करता था। ये city-state जो है ये एक्सपेंड कर रहा था धीरे धीरे Mexico वाले क्षेत्र में, Mexico जो क्षेत्र था वहां पे। और उस दौर में जो है ये एज़टेक के जो छोटे city-states थे इतने ताकतवर थे भी नहीं। उस समय Tenochtitlan जो city-state था वो इनको सपोर्ट करता था और वो इतना पावरफुल नहीं था। वो एक तरीके का, एक तरह से इनका सब्सटीट्यूट वो था, मतलब एक होता है ना कि इनके अंडर काम करता था, ये उन ये उनका फ्यूडल था एक तरीके से, इस तरह से काम करता था। लेकिन बाद में दो स्टेट्स जो थे उनके बीच में पावर स्ट्रगल होने लग गया Tetzcoco के आसपास वाले क्षेत्र में। तो उस दौरान इन्होंने टेपानेकेस जो था उसका सपोर्ट किया, टेपानेकेस जो city-state था उसका सपोर्ट किया। अभी तक ये उसके सपोर्टर थे, लेकिन आगे चल के जो है टेपनेकेस जो है वो भी इनके खिलाफ हो गया था। तो उसके बाद एक सिविल वॉर स्टार्ट होता है। तो अच्छे मिलिट्री स्किल होने की वजह से और एबल वॉरियर होने की वजह से एक मिलिट्री पावर के तौर पे ये उभर के आए और उभर के आए तो इनके आसपास के जो लोग थे, इनके आसपास के जो छोटे मोटे city-states थे, वो इनके साथ दोस्ती रखना चाहते थे और इनका सपोर्ट चाहते थे कि एक political रोल अदा करने में कि कौन कहाँ पे पावर में रहेगा, उसमें इन वॉरियर्स का अच्छा महत्व था। और ये Tenochtitlan वाला जो city-state था ये महत्वपूर्ण था उसमें, ये सब जिसके समर्थन में ये होते थे वो एक लड़ाई में जीत सकते थे, इस तरीके की स्थिति थी।
तो अब इस तरह से स्थिति हो गई कि ये जो मैंने आपको बताया कि टेपाकेस एजकापोटल्लाको वाला जो क्षेत्र था, मैं आगे आपको मैप में दिखा देता हूँ। यहाँ पे सब चीजें पावर स्ट्रगल चल रही थी, छोटे-छोटे कई city-states थे, उसमें टेपानके का इन्होंने साथ दिया, Tenochtitlan ने टेपानेक का साथ दिया शुरुआत में। लेकिन बाद में क्या होता है कि ये जो टेपानेक अंपायर है इसका एक राजा मर जाता है। वो राजा मरने के बाद जो इसका नया राजा बनता है वो इनको पसंद नहीं करता, वो के आसपास के लोगों को पसंद नहीं करता और वो पावर एक्सपांशन खुद करना चाहता है। तो टेपन ये जो Tenochtitlan के एजटेक वाले लोग हैं ये अपना अधिकार उससे मांगते हैं, लेजिटिमेसी मांगते हैं। तो उस दौरान तक मैक्सिका जो था, एजटेक जो थे, ये इनका थोड़ा-थोड़ा एक तरह से रिकॉग्नाइजेशन होने लग गया था। पहले तो इनके पास लेजिटिमेशन था नहीं इतना कि ये कोई इंडिपेंडेंट किंगडम बना सकते थे, ऐसा नहीं था। लेकिन बाद में स्थिति ऐसे हो गई कि इनके जो साथी थे टेपानेक किंग, वो लोग जो है वो इनका साथ देना बंद करने लग जाते हैं। तो ये कहते हैं कि अब हमें भी अपनी पावर को, अ, इंप्रूव, इंक्रीज करना पड़ेगा और हमें भी क्या है अपना अस्तित्व जो है उसको इंडिपेंडेंट देखना पड़ेगा। तो ये जो टेजाजोमोको नाम का एक राजा था टेनापेक, यहाँ तक पन-, 1426 तक तो स्थिति ठीक चलती है, ये एक दूसरे के अलाई होते हैं। लेकिन उसका बेटा जो होता है मैक्सटला, ये जब राजा बनता है तो ये थ्रोन पे बैठते ही जो इसके जो साथ के जो लोग हैं, इसके फंक्शन के लोग हैं, उनको अपोज करना शुरू कर देता है। मैक्सिका रूलर्स के भी वो खिलाफ हो जाता है। तो उस समय मैक्सिका का एक राजा था जिसका नाम था इट्स क्लोटल, कोटल। इट्स कोटल जो है ये मैक्सटला की जो सोच थी उसको भाप गया था और इसने कह दिया था कि अब है ना हमारा ट्रिब्यूटरी पेमेंट है उसको बढ़ाओ और हम जो एक ट्रिब्यूटरी के तौर पे हमारा अधिकार चाहते हैं। तो टेपानेक किंग ने इस चीज के लिए मना कर दिया। टेपानेक से बाकी जो इसके ट्रिब्यूटरीज थे वो भी इसको पसंद नहीं करते थे। तो उसके बाद एक सिविल वॉर होता है जिसको कहा जाता है टेपानेक वॉर। टेपानेक वॉर में क्या होता है कि टेपानेक के राजा के खिलाफ, जो कि एजाकापोटोको वाली जगह पे रहता था टेपानेक, यहाँ के राजा के खिलाफ Tenochtitlan, Tetzcoco, तला, Tlacopan और एक और ये जो हुई उक्शियोनु, ये जो सारे city-states हैं ये विद्रोह कर देते हैं और कहते हैं कि अब हम जंग करेंगे और टेपा, टेपानेक के साथ नहीं रहेंगे। और ये जंग खत्म होती है 1428 में, टेपनेक वॉर खत्म हो जाता है। टेपनेक वॉर के बाद ये, ये जो एक स्टेट था city-state हुई ये तो अलग हो जाता है, लेकिन बाकी तीन जो हैं वो साथ में रहते हैं और ये मिलके 1430 में एक अलायंस बनाते हैं जिसका नाम होता है Triple Alliance. और ये टेपनेक को हरा देते हैं और अब ये कहते हैं कि हम साथ मिलके एक साम्राज्य बनाएंगे, जिसमें भी Tenochtitlan जो शहर है वो जो सिटी स्टेट है वो ताकतवर निकल के आता है इनमें, और वो डोमिनेंट पावर हो जाता है। इन दोनों को जो Tetzcoco और Tlacopan जो है इनको इनकी छत्र छाया में रहना पड़ता है। ये चीजें होता है क्योंकि Tenochtitlan शहर की बदौलत ही ये वॉर में भी जीते थे। तो ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पे ही शुरुआत हुई थी इस Aztec Empire की, इस ट्रिब्यूटरी की, इस Triple Alliance की। लेकिन over the period of time ये लोग जो है एक्सपेंड करते हैं और एक्सपेंड करने के बाद ये पूरा क्षेत्र जो आपको दिख रहा है रेड कलर में, ये इनके डोमिनेंस में आ जाता है। ठीक है, तो 1428 में इट्सकोटल ने शुरुआत करी थी Triple Alliance, उसी के दौरान हुआ था और उस दौरान ही टेपनेक एम्पायर को भी हरा दिया। टेपनेक जो छोटा सा स्टेट था, वैसे तो बहुत बड़ा एम्पायर नहीं था कोई, लेकिन उसको उस राइवल को हरा दिया। और उसके बाद इसका जो सक्सेसर था मोंटेजुमा, मोंटेजुमा जो है वो 1440 में पावर में आया और इस आदमी ने इस Aztec Empire को मजबूती दी। एक बहुत अच्छा वॉरियर था, इसको कहा जाता है कि Aztec Empire का जो है वो फाउंडिंग फादर था। ये एक तरह से फादर ऑफ Aztec Empire माना जाता है। ये 1440 में पावर में आया था। अब Aztec Empire ऐसे तो बना, शब्दों पे मत जाइए कि कितने मुश्किल शब्द हैं, आप ये सोच लीजिए कि एक्स वाई जेड राजाओं का नाम है, उसी से आप सोचिए कि ये ऐसे बना कि एक एक्स नाम का किंगडम है, उसके अंदर इसके city-states रह रहे हैं, इन city-states ने विरोध किया, इस एक्स का अस्तित्व है जो खत्म हो गया, और ये सिटी स्टेट जो हैं Y Z A B C जो भी हैं ये मिलके Aztec Empire बनाते हैं। इसमें भी एक जो एम्पायर है Tenochtitlan वाई मान लीजिए, वो पावरफुल निकलता है और फिर ये जो है पावर का सेंट्रलाइजेशन होकर Aztec Empire बन जाता है। सिक्सटीन सेंचुरी आते आते अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी में 1521 में तो खत्म हो गया था, तो 1505, 1520 तक, 1515 तक आप मानिए कि Aztec Empire जो है वो पावरफुल हो गया था। 500 से ज्यादा city-states इसके कंट्रोल में थे। इसकी आबादी की बात करें तो 5 से 6 मिलियन थी, 50 से 60 लाख लोग जो हैं वो यहाँ पे रहते थे। अच्छा इनका कॉमर्स सेंटर था, अच्छे इनकी मार्केट्स थे, दुनिया के सबसे बड़े मार्केट्स में से इनका मार्केट था Tenochtitlan शहर का। यूरोपियंस ने भी इतना बड़ा मार्केट कभी यूरोप में भी नहीं देखा था, इतना बड़ा था। इसकी जो ये Tenochtitlan शहर था इसके अंदर भी तकरीबन 1,40,000 के आसपास लोग रहते थे। तो काफी डेंस पॉपुलेशन वाला ये शहर था, काफी पॉपुलर था ये पूरे Mesoamerica में, इस तरह से ये काम करते थे। तो काफी मार्केट भी वो था, मार्केट भी करते थे, ट्रेडिंग वगैरह करते थे खूब। तो 50,000 के आसपास लोग जो है रोज मार्केट में जाते थे, इतनी बड़ी इनकी इकोनॉमी थी। हाईली डेवलप्ड और सोशली इंटेलिजेंट लोग थे, आर्टिस्टिक भी थे, काफी आर्टिस्टिक वर्क इनका मिलता है। इनके यहाँ पे कास्ट सिस्टम भी था। अगर इनकी सोसाइटी की बात करें तो स्ट्रिक्ट कास्ट सिस्टम था, जिसमें ऊपर के जो तबका था, टॉप क्लास जो थे उनको नोबल्स कहा जाता था, और जो लोअर क्लास थे नीचे ही नीचे उनको सर्फ, सर्फ्स कहा जाता था, जो सर्वेंट क्लास में होते थे, जो इंस्लेव भी होते थे, जिनमें स्लेव लोग भी होते थे, ये सब लोग यहाँ पे रहते थे। तो कॉम्प्लेक्स सी इनकी पूरी सोसाइटी थी, लेकिन स्ट्रांगली डेवलप थे, काफ़ी सोशली इंटेलेक्चुअली डेवलप थे। और ये दौर भी तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी की बात चल रही है ये, और सोलहवीं शताब्दी तक ये लोग पहुँचे हैं। तो वो दौर जो था उस दौरान इन्होंने काफ़ी कुछ सीख लिया था। हालांकि बाकी दुनिया से इनका इतना कनेक्शन नहीं था, लेकिन फिर भी अमेरिका के बाकी सिविलाइजेशन से इनका कनेक्शन था। इनकी माइथोलॉजी की बात करें तो मैंने जैसा कि कहा कि अब मैंने सेपरेट वीडियो बना चुका हूं मैं, तो उसको आप जरूर जाके देखिएगा, लेकिन कुछ कुछ बातें कर लेते हैं एज़टेक रिलीजन की। एज़टेक रिलीजन बाकी Mesoamerica के कई रिलीजन्स की तरह ये भी पॉलीथिस्टिक रिलीजन था। माया सिविलाइजेशन का जो रिलीजन था वो भी इनसे काफ़ी मिलता जुलता था। यहाँ पे भी ह्यूमन सेक्रीफाइस जैसी चीज़ें होती थी। ह्यूमन सेक्रीफाइस एक बहुत बड़ी अलग विशेषता है Mesoamerica के कई रिलीजन्स की, जिसमें इंसान की बलि दी जाती है अपने देवताओं को खुश करने के लिए। आगे उसकी मैं आपसे बात करूंगा, कैसे देते थे ये लोग बलि। तो ये सब चीज़ें होती थी। और उसके अलावा कई इनके गॉड थे, जिसमें एक गॉड का मैं नाम आपको पहले ही बता चुका हूँ, जिन्होंने इनको रास्ता दिखाया कि किस तरह से इनको कहाँ पे जाके बसना है। एक ईगल जहाँ पे सांप को खा रहा होगा कैक्टस पे बैठ के, तो वो god of war and sun है। उसके अलावा क्विट्स जलकोटल नाम के एक फीदर सरपेंट गॉड भी हैं इनके, एक टोलटेक गॉड भी हैं इनके, जो पुरानी सभ्यता थी उसके टोलटेक गॉड भी थे ये। तो कई सारी सभ्यताएं थी जो आपस में जुड़ी हुई भी थी, पहले के विरासत से भी कई सारी चीज़ें अपने रिलीजन में ऐड करते थे, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो उनकी यूनिक भी थी। तो इस तरह से चीज़ें थी। तो ह्यूमन सेक्रीफाइस होता था कुछ बड़े फेस्टिवल्स पे, और वो फेस्टिवल्स जो हैं उनमें ये था कि ईश्वर को खुश करना है, सन गॉड को खुश करना है, ताकि वो आपकी मदद करे, आपको आपका पालन पोषण करे, अच्छी क्रॉप्स यहाँ पे उगें और आपका सभ्यता जो है वो फलती फूलती रहे। तीन सौ पैंसठ दिन का इनका कैलेंडर था जो अठारह महीनों में बटा हुआ था। एज एज़टेक लोगों का कैलेंडर से ज़्यादा आपको पता है माया कैलेंडर बहुत पॉपुलर था, जिसमें लोगों ने ऐसी भविष्यवाणी कर दी थी कि इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को, दो हज़ार बारह को दुनिया खत्म हो जाएगी। लेकिन वो माया सभ्यता का एक ऐसा कैलेंडर था जो कि साइक्लिक कैलेंडर था, एक पॉइंट के बाद खत्म हो जाता है, फिर वहीं से वो साइकिल फिर से शुरू होती है। तो उस तरीके के इनके भी कैलेंडर थे और काफ़ी अलग तरीके के कैलेंडर इनके होते थे। कई सारे देवताओं की और देवियों की पूजा करते थे। अगर रिलीजन की बात करें तो दो सौ से ज़्यादा इनके देवता थे, सबकी तो हम बात नहीं करेंगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट गॉड्स की अभी मैं आपसे जिक्र करूंगा। तीन तरीके के देवता थे इनके, जिनको तीन कैटेगरी में इन्होंने बांटा हुआ था। एक तो वो थे जो कि आसमान, स्काई और सेलेस्टियल बीइंग को रिप्रेजेंट करते थे, जिसमें ग्रह है, आसमान में रहते हैं, ऊपर उस तरह से जो चीज़ें रिलीजन्स में होती हैं। एक रेन और एग्रीकल्चर के गॉड थे, उनमें भी कई सारे गॉड्स थे, लेकिन ये कैटेगरी है। एक वॉर और सेक्रीफाइस के गॉड थे, तो इनको ये ज़्यादा लोग जो हैं सेक्रीफाइस देते थे, जिसमें ह्यूमन सेक्रीफाइस जैसी भी चीज़ें हैं। और उसके अलावा इनकी कॉस्मोलॉजी में भी अलग-अलग तरीके के ग्रह जो है यूनिवर्स बताए रखे हैं कि ये लोक, वो लोक, मध्य लोक और पाताल लोक, ये सब चीज़ें जो हैं रिलीजियस माइथोलॉजीज में होती ही हैं, आपको पता है। इनके ये मेन डाइटीज थे, इनकी तस्वीरें जो हैं इनका आपको दिखेगा कि बहुत अलग हैं।
काफ़ी आर्टिस्टिक है इनकी, इनके जो गॉड्स हैं उनकी तस्वीरें इन्होंने बहुत कॉम्प्लिकेटेड सी बना रखी हैं। ऐसा नहीं है कि जैसे और कई रिलीजन्स में एंथ्रोमॉर्फिक गॉड्स होते हैं जिसमें ईश्वर को मानव स्वरूप में दिखाया जाता है, उनका चेहरा, उनका बॉडी स्ट्रक्चर ईश्वर का जो है वो इंसान से मिलता जुलता होता है, लेकिन इनका काफ़ी अलग है। तो ये इनके इस तरीके के गॉड्स हैं जिसमें एक गॉड्स हैं जिसमें दो लॉर्ड और दो लेडी हैं जो कि डिवाइन मेल और फीमेल गॉड्स माने जाते हैं, जिन्होंने सब कुछ बनाया, उनको क्रिएटिव माना जाता है। तो ये इनकी डाइटीज को इस तरह से रिप्रेजेंट किया गया है। इनका जो मिथ है, इनकी जो माइथोलॉजी है, उसमें इस तरह से इनको बताया गया है कि इन्होंने धरती के अंदर सबसे पहले शुरुआत करी थी ह्यूमैनिटी की, इंसानियत इनकी वजह से आया, इंसान पैदा हुआ, इन्हीं के बच्चे हैं हम। उसके अलावा जो पैटर्न गॉड है मैक्सिका के, ह्यूलीजी पोटली, जो इम्पोर्टेंट है काफ़ी, सन गॉड और वॉर गॉड इनको कहा जाता है। तलाटलोक जो गॉड हैं, ये एक पैन मेजो अमेरिकी गॉड हैं, रेन स्टॉर्म के पैन मतलब पूरे मेजो अमेरिका में इनको माना जाता था, सभी सभ्यताओं के लोग इनको कम काफ़ी मानते थे और ये अजटेक के अंदर भी माने जाते हैं, god of rain rain storm, water and thunder इनको माना जाता है। एक और गॉड हैं जो काफ़ी मेजो अमेरिका के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, ये शमन गॉड इनको माना जाता है, ये ओमनीपोटेंट और यूनिवर्सल पावर इनके पास है। तो इस तरीके के कई मेन डाइटीज हैं और बाकी आप जो रिलीजन वाला वीडियो उसमें जाके देखिएगा, आपको अच्छे से पता चलेगा। ह्यूमन सेक्रीफाइस की मैंने बात करी तो आपको पता चलता है कि ये जो Mexico सिटी है आज के समय, जो पुराने समय में Tenochtitlan शहर हुआ करता था, यहाँ पे दस हजार से अस्सी हजार के आसपास सेक्रीफाइस किए गए। ये आपको एक अंदाजा लगाया जाता है जिसमें पता चलता है कि ये इतना होता था। चार दिन में चौदह सौ सतासी में एक ग्रेट पिरामिड के ऊपर एक बहुत बड़ा इवेंट हुआ था, बहुत सारे सेक्रीफाइस दिए गए थे, तो जिसमें माना जाता है कि अस्सी हजार तक लोगों को सेक्रीफाइस किया गया होगा, इतना बड़े नंबर में। तो ये एक आपको कहीं ना कहीं ब्रूटैलिटी भी दिखती है इस सभ्यता के लोगों के अपने गॉड्स को खुश करने के लिए, खुश करने के लिए, उनको उनकी खून की प्यास बुझाने के लिए इस तरीके के काम करते थे। तो ये काफ़ी उस दौर में करना काफ़ी अलग था और यूनिक भी है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि इंसान की बलि देना कितना खतरनाक काम होता होगा, कैसे करते थे। ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा कॉम्प्लेक्स रिचुअल था जिसके लिए प्लान किया जाता था कि किस तरह से प्लान किया जाएगा। और जो सेक्रीफाइस दिए जाते थे जिन लोगों के, वो ज़्यादातर वॉरियर क्लास होते थे, कई बार स्लेव्स भी होते थे उनमें कि कौन सा गॉड है जिसकी कर रहे थे। जो सुपीरियर गॉड थे, गॉड ऑफ, उनको वॉरियर्स की बलि दी जाती थी, जो वॉरियर इनके खुद के होते थे उनकी बलि ये लोग देते थे। इस तरह से चीज़ें होती थी। तो इस तरह से चीज़ें पिरामिड के ऊपर ले जाके और उसके बाद अपने गॉड्स को अपीज करने के लिए लोग करते थे। और इनका मानना था कि ये हमारी ड्यूटी है कि हम अपने देवताओं को भी फीड करें ह्यूमन ब्लड से, जिससे वो इस सन को अलाइव रखें, जो सूरज जिससे हमें रोशनी मिलती है, जिससे हमें धूप मिलती है, जिससे हम अपनी खेती को भी फायदा होता है, वो इसलिए होता है क्योंकि वो सन गॉड हमें सन दे रहे हैं, वो लाइट दे रहे हैं। लेकिन अगर हम उनको भूखा रखेंगे, उनको फीड नहीं करेंगे, तो वो हमें कैसे सन देंगे, कैसे हमें रोशनी देंगे। तो उसके लिए इनकी ऐसी मान्यता थी कि ये रिचुअल्स करते थे और सेक्रीफाइस करते थे एनिमल्स का, ह्यूमंस का, और एक बड़े पिरामिड के ऊपर ले जाके और इनके जो प्रीस्ट होते थे और जो लोग होते थे सेक्रीफाइस करवाने वाले, वो लोग जो है वो जाके इंसान के छाती में, उसके चेस्ट में एक तरह से खंजर घोप के उसका ब्लड निकाल के उस तरह से वो देते थे। तो काफ़ी मतलब आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा खतरनाक ये काम करते होंगे, किस तरीके का ये बहुत ही उस ऐसी चीज़ें होती थी, परफॉर्मेंस परफॉर्म करते थे। पांच प्रीस्ट जो होते थे जिनका नाम भी होता था तेलेमनाकास, ये लोग जो है इस सेक्रीफाइस को परफॉर्म करते थे। तो ये इस तरह से तो होती, हार्ट को कट आउट करके ये उससे पूरी तरह से सेक्रीफाइस किया जाता था। तो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा है और काफ़ी दर्दनाक और काफ़ी डरावना भी ये सीन रहा होगा। उनके लिए नॉर्मल था, लेकिन हम ये सोच के भी हमें घबराहट हो जाती है। अब फाइनली बात करते हैं कि इस Aztec Empire का डिक्लाइन कैसे हुआ, कैसे यूरोपियंस ने यहाँ पे आके इन्वेजन किया और ये सभ्यता जो है ये खत्म हो गई, इसका विनाश हो गया, इतना पावरफुल और इस तरीके का एम्पायर होने के बावजूद भी। और काफ़ी लंबे अरसे के बाद इन्होंने अपना पावर जो है उसको स्ट्रांगली अपना स्ट्रॉन्ग होल्ड मेंटेन किया था, लेकिन फिर भी हार गए। कैसे? तो ये चीज़ें तो यहीं से शुरू हुई। पंद्रहवीं शताब्दी में जब यूरोपियंस यहाँ पे पहुंचे, उनको पता चला, धीरे धीरे पहले कुछ क्षेत्र को इधर वाले को कैप्चर किया, उसके बाद इनको पता चला कि यहाँ पे भी लोग रह रहे हैं। तो 1517 के आसपास सबसे पहले एक व्यक्ति था जिसका नाम था फ्रांसिस्को हर्नांडे कोर्डोबो। ये व्यक्ति जो है ये सबसे पहले मैक्सिकन टेरिटरी में पहुंचा था। इसने यहाँ पे अपने 100 लोगों को ले जाके तीन जहाज़ों में जा, जाके यहाँ पे पहुंचा। उसके बाद देखा कि यहाँ पे लोग रह रहे हैं। ये व्यक्ति क्यूबा पहुंचा वापस। क्यूबा में इनका गवर्नर था फ्रांस का, स्पेन का, सॉरी स्पेनिश गवर्नर था डियागो वेलाक्विजे। ये वेलास्क्वेज जो है इसने ये यहाँ पे स्पेन ने इसको अपना गवर्नर नियुक्त कर रखा था। इसको जाके इसने बताया कि वहाँ पे लोग रह रहे हैं और काफ़ी बड़ा मार्केट है, काफ़ी हमें वहाँ से बहुत कुछ मिल सकता है अगर हम उसको अपने कंट्रोल में ले लें। तो उसने कहा कि एक बड़ी आर्मी को वहाँ पे भेजो Mexico में और Hernán Cortés के अंडर भेजो। अब Hernán Cortés जो था, Hernán Cortés वो एक कमांडर इन चीफ था वैसे तो एक्सपीडिशंस का, जहाँ पे लोग जीतते थे लड़ाइयाँ, यूरोप के लोग जो स्पेन से जो लोग आए थे अमेरिका के अंदर कब्जा करने के लिए, तो इनका कमांडर था ये, बड़ा महत्वपूर्ण कमांडर था। लेकिन इसको हटा दिया था, जो डियागो था उसने इसको हटा दिया था पद से। लेकिन इसके बाद भी जब ये बात पता चली इस कार्टेस को, तो इसने राजा इस गवर्नर से बिना पूछे 630 लोगों को लेके, जिनके पास स्वार्ड और शील्ड ही थी, और पंद्रह सौ उनतीस में जाके ये युकाटन चला गया, मतलब Mexico टेरिटरी में चला गया। इसने सोचा कि मैं अकेला ही जीत के आ जाऊंगा और मेरे को ये सभ्यता जो ये व्यक्ति देख के आया है हमारा कार्बाडोबा, वो जाके जगह मेरे को जीतनी है। तो ये सबसे पहले अपने गवर्नर की बात माने बिना उसकी अथॉरिटी को चैलेंज करके सीधा सिटी ऑफ वेराक्रूज पहुंच गया। वहां पे जाके एक इसने सिटी बसाई। वेराक्रूज सिटी जो है मैक्सिकन कोस्ट के साउथ ईस्ट में पड़ती है। वहां पे जाके इसने अपनी आर्मी को ट्रेनिंग व्रेनिंग दी और कहा कि अब हमें लड़ाई लड़नी है और इस क्षेत्र को कब्जा करना है। अब थे तो इसके पास साढ़े छः सौ के आसपास ही लोग, लेकिन ये गया और जाके ये 1519 में जाके वहाँ पे जाता है मैक्सिकन टेरिटरी में, Aztec civilization में जाके एंटर लेता है। वहाँ पे राजा जो होता है वो होता है मोक्टेजुमा सेकंड। मैक्टेजुमा सेकंड जो है, एक मैक्टेजुमा फर्स्ट था जिसने Aztec Empire का फाउंडिंग फादर जिसको मैंने बताया था वो था। अब ये मैक्टेजुमा सेकंड है। इसके दौर में ये Hernán Cortés जो है यहाँ पे पहुंचा, अपने सोल्जर्स को लेके गया। अब उसको पता था कि यहाँ पे आसपास के जो छोटे मोटे city-states हैं वो कई लोग जो हैं वो Tenochtitlan शहर से परेशान भी होंगे, तो उनको अपने साथ किया, उनको लालच दिया, नेटिव लोगों को अपने साथ मिला के अलायंस बनाई और उसने पता किया कि इन लोगों के पास क्या है क्या नहीं है और इसकी कमजोरी क्या है, किस किस तरह से इनको हराया जा सकता है, वो सब चीज़ें जानी। दूसरी तरफ मोंटेजुमा जो था वो आदमी इसका स्वागत करता है, अपने लोगों के साथ इनको गेस्ट की तरह ट्रीट करता है, एज़टेक कस्टम्स के साथ इनकी ग्रीटिंग करता है। उसको नहीं पता है कि ये जो आदमी इसके सामने आया है कोर्टेस, ये इनके लिए इनके खात्मे का कारण बनेगा। इसका ये अच्छे से welcome करते हैं, लेकिन ये धोखा दे देता है। ये स्पेनिश एक्सपेडिशन, ये एक तरह से एक तरह से लड़ाई लड़ने वाला योद्धा है, उनको नहीं पता था कि ये कमांडर है और ये आके हम पे अटैक कर देगा। उसके बाद एक सेरेमनी होती है, एक डांस सेरेमनी वगैरह होती है, और उस सेरेमनी के दौरान ही स्पेनिश जो ये इनके लोग होते हैं वो इन पे टूट पड़ते हैं, इनके नोबल्स को मार देते हैं, थाउजेंड्स की संख्या में लोगों को मार दिया जाता है। संख्या में भले ही यहाँ पे एज़टेक लोग ज़्यादा थे, लेकिन उनके वेपन जो हैं वो इतने अच्छे नहीं थे। कोर्टेस जो है वो छल जानता था, वो यहाँ के लोगों को पहले से उसने अपने साथ ले लिया था कुछ लोगों को, तो उसने ये इनको धोखा दिया और धोखा देते देते यहाँ पे एज़टेक नोबल्स को मार दिया और इनका जो राजा है वो भी अनसर्टेन सर्कमस्टांसेस में मारा जाता है। पहले तो उसको कस्टडी में ले लिया जाता है और उसके बाद वो मारा जाता है। तो इस तरह से जो है सबसे पहले 1519 में जो है ये क्षेत्र जो है वो पूरी तरह से एक बार चरमरा गई थी व्यवस्था। Aztec Empire को यूरोपियंस ने एक बार जाके पूरी तरह से तबाह कर दिया था। उसके साथ ही ये लोग अपने साथ बीमारियां भी लेके आए, जैसे कि मैंने कहा था कि अमेरिका में यूरोपियंस जब आए थे तो यहाँ से लेके बहुत सारी चीज़ें गई हैं, मक्का, पोटैटो, तंबाकू, ये सब चीज़ें अपने साथ लेके गए हैं, लेकिन देने के नाम पे इनके बदले क्या लाए हैं ये स्मॉल फॉक्स वगैरह, कैटल वगैरह भी लेके आए, पिग वगैरह, ये सब चीज़ें भी लेके आए, लेकिन बीमारियां लेके आए, बीमारियां लेके आए जिसकी वजह से यहाँ के बहुत से लोग बीमार हो गए और बीमारियों की चपेट में आके बहुत बड़ी आबादी जो है वो मारी गई। Malaria, yellow fever, small pox जैसी डिजीज लेके आए, सिफिलिस जैसी बीमारियां लेके आए, और सिफिलिस तो ये यहाँ से लेके गए थे उल्टा। तो ऐसी चीज़ें हुई जिसकी वजह से ये लोग जो हैं, बहुत सारे लोग जो हैं इसकी वजह से मारे गए। और एक व्यक्ति था, एक बड़ा फेमस हिस्टोरियन, उसने कहा, मोंक था वो, उसने कहा कि ऐसी स्थिति आ गई थी एजटेक्स के यहाँ पे कि हर घर में बहुत से लोग मर रहे थे और कई कई घर में तो सब लोग मारे गए, सब लोग मर गए बीमारियों की वजह से, और ऐसी स्थिति हो गई कि लोगों को दफनाए कहाँ पे, दफनाए, दफनाने के लिए प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, तो लोगों ने अपने घर जो हैं वो पूरी तरह से पुल डाउन कर दिए और उन लोगों का, उन घरों के अंदर ही वो लोग जो है उनको दफना दिया गया, अपने घरों को ही दफना दिया गया और उनके घर जो हैं वो उनके मकबरे बन गए, उनके टॉम बन गए। तो स्थिति ऐसी थी कि एक घर में मान लो पांच लोग हैं, पांचों मर गए, तो उस घर को ही गिरा दिया गया और ये लोग जो हैं इसके अंदर ही दफन गए और इनका ये टॉम बन गया। तो ऐसी स्थिति थी। और ऐसा माना जाता है 1520 में तकरीबन एक साल में, 1519 में यूरोपियन यहाँ पहुंचे थे और एक साल के अंदर 40% आबादी जो है Tenochtitlan शहर की वो खत्म हो गई थी। इतनी भयंकर यहाँ पे डिजीजेस फैली और लोग जो है उस चीज़ के लिए तैयार नहीं थे और ना उनके पास कोई उसका उपचार था। अब एक बार फिर से कोशिश करी इन्होंने, कंसोलिडेट किया अपने लोगों को। एक लड़का था इनका, मोंटेजुमा का लड़का था, यंगर नेफ्यू था सॉरी उनका, जिसका नाम था क्यूहेटमोक। इस व्यक्ति ने, इस नेफ्यू ने कोशिश करी कि ये राजा बनके एक बार से अपने लोगों को फिर से कंसोलिडेट करके इन स्पेनिश लोगों को अपने शहर से भगाए। ये कोशिश उसने जरूर करी, लेकिन एज़टेक लोगों ने बहादुरी से लड़ाई भी लड़ी, लेकिन फिर भी वो जीत नहीं पाए। इसको भी हरा दिया गया। 13 अगस्त 1521 को एक भयंकर लड़ाई होती है और उस भयंकर लड़ाई में aztec empire को पूरी तरह से धराशायी कर दिया जाता है। 2,40,000 लोग जो है माने जाते हैं कि इस सिटी कॉन्क्वेस्ट में मारे गए। सारे जो सिटी के लोग थे उनको पूरी तरह से मार दिया गया और azteccivilization को ख़त्म कर दिया गया। ये सभ्यता पूरी तरह से ख़त्म हो गई। यहाँ पे एक सभ्यता जो कि 400 सालों से, तकरीबन साढ़े तीन सौ चार सालों से चल रही थी, जिसमें इतनी बड़ी आबादी थी, उसमें आधी से ज़्यादा आबादी की जान तो इन्होंने, बीमारियों से ले ली और बचे खुचे लोगों को इन्होंने युद्ध में मौत के घाट उतार दिया। और कोर्टेस ने इस Tenochtitlan शहर को हटा के यहाँ पे Mexico सिटी की एक तरह से फाउंडेशन रख दी। एक नया शहर बन गया जो आज भी है Mexico सिटी, जो Mexico की राजधानी है। और ये यूरोप का उस समय का प्रीमियर जो है यूरोपियन सेंटर बना, जहाँ पे खूब ट्रेड होता था और काफ़ी ये एक सेंटर भी बना, क्योंकि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका दोनों से इसकी कनेक्टिविटी थी और बीच में पड़ जाता था। तो इस तरह से ये जो है आपका Aztec empire finally fall apart किया। यहाँ पे बहुत बड़ी जंग हुई और जंग में एक तरफ से बीमार aztec empire के लोग, जिनकी साम्राज्य ऑलरेडी इतना कमज़ोर हो चुका था और उनके पास इक्विपमेंट्स भी नहीं थे लड़ाई के लिए, इतने बढ़िया वेपन भी नहीं थे उनके सामने यूरोपियंस की जीत हुई। और उसके बाद यूरोप के अंदर स्थिति पूरी तरह से, अमेरिका के अंदर स्थिति पूरी तरह से बदल चुकी थी। अब डेमोग्राफी बदल चुकी थी। धीरे धीरे करके कई सभ्यताएं जो थी उसको ही यूरोपियंस जो है वो खा गए, निगल गए उन सभ्यताओं को, और वो वहाँ पे डेमोग्राफी जो है वो बदल गई पूरी तरह से। ये चीज़ें हैं।
तो ये इन्वेडर थे यहाँ पे और इन्होंने चीज़ें बदल दी और यहाँ पे ही आपके वीडियो का अंत होता है वैसे तो। और वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कीजिएगा, साथ में Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म्स के साथ जुड़िएगा, एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा प्लीज़। यहाँ पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिलेंगी, इनसे रिलेटेड वीडियोस लेक्चर्स भी मिलेंगे, साथ में आपको यहाँ पे चैट सेक्शन से आप मुझसे जुड़ भी सकते हैं। किसी भी तरह का कोई डाउट हो वो पूछिए, जो भी आपका सजेशन हो उसका भी मोस्ट वेलकम है। कमेंट सेक्शन भी है आपके लिए, उसमें भी आप सजेशन दे सकते हैं, कुछ भी आपका डाउट हो वो पूछ सकते हैं। साथ ही Success Plus Academy के जो प्रीमियम कोर्सेज हैं उनका भी आप एक्सेस कर सकते हैं इस एप्लीकेशन पे, जहाँ पे आपको बहुत अप्रोप्रिएट प्राइस में वीडियोस मिलेंगे, उनके नोट्स मिलेंगे, उनसे रिलेटेड टेस्ट सीरीज मिलेंगी। तो ये भी आप ज्वाइन कीजिएगा, आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी। सो, उसके अलावा और भी आपके प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ पे आपको Success Plus Academy दिखेगा, वहाँ पे आप ज्वाइन कीजिएगा। So thank you so much for watching this video and have a good day. See you next class.